हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने घटना चक्र GS Pointer का एक रिवीजन सीरीज चला रखा है, उसमें अभी हम लोगों ने स्टार्ट कर रखा है Indian Polity. इससे पहले आधुनिक भारत का इतिहास हम लोग ख़त्म कर चुके हैं और यह Indian Polity के क्रम में आज का जो वीडियो है वो वीडियो नंबर फाइव है। इससे पहले चार वीडियो जो है वो Indian Polity का ऑलरेडी अपलोडेड है, जिसमें कि हम लोग भारत का संवैधानिक विकास, संविधान के भाग, अनुच्छेद, अनुसूची, नागरिकता, मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, राजनीति निदेशक तत्व, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, यहाँ तक हम लोग देख चुके थे। आज हम लोग आगे देखेंगे महान्यायवादी, महाधिवक्ता, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, वरीयता अनुक्रम, लोकसभा, ये सब टॉपिक जो आगे के टॉपिक्स बचे हुए हैं वो सिलसिलेवार ढंग से हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। इससे पहले Polity का घटना चक्र का अगर आप वीडियो एमसीक्यू वाला पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ नहीं देखे हैं तो वो भी जाकर प्लेलिस्ट से देखिए, उसके बाद इसको देखिए, फिर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक साबित होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है महान्यायवादी, महाधिवक्ता और सीएजी। कह रहा है कि भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? तो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श जो देता है वो है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। कह रहा है नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, लोकसभा अध्यक्ष तथा महान्यायवादी में से राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न अपना पद धारण कौन करता है? तो राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न जो अपना पद धारण करता है वो है भारत का महान्यायवादी। कह रहा भारत के महान्यायवादी को नियुक्त किया जाता है, तो भारत का महान्यायवादी जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। कह रहा भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी यानी कि मुख्य विधि परामर्शदाता जो है वो किसको समझा जाता है? तो प्रथम विधि अधिकारी जो है वो महान्यायवादी को कहा जाता है। आगे कह रहा है कि अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार किसको है? तो सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार जो है वो महान्यायवादी को है। आगे कह रहा है भारत के महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल के विषय में सही है, वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। हाँ बिल्कुल, वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा ही नियुक्त किया जाता है। उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है, तो ये भी बिल्कुल सही है, उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। फिर कह रहा महान्यायवादी ऐसा पारिश्रमिक प्राप्त करेगा जो राष्ट्रपति अवधारित करे, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो तीनों पॉइंट इस क्वेश्चन में लिखे हुए हैं वो तीनों पॉइंट जो है वो सही हैं। आगे कह रहा है कि संसद के किसी भी सदन का सदस्य ना होते हुए भी उसे सदन के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्यवाहियों में सम्मिलित होने व किसी भी संसदीय कमेटी का सदस्य होने का अधिकार है, परंतु वोट देने का अधिकार उसको नहीं है। यह किसके बारे में बात कर रहा है? यह बात कर रहा है भारत के अटॉर्नी जनरल के बारे में। आगे कह रहा है कि भारत का महान्यायवादी जो है, तो भारत की भारत का जो महान्यायवादी है वो लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है। हाँ बिल्कुल ले सकता है। लोकसभा की किसी सदस्य समिति का सदस्य हो सकता है, तो हाँ बिल्कुल हो सकता है। लोकसभा में बोल सकता है, बिल्कुल बोल सकता है। वो सदन में मतदान नहीं कर सकता है, तो हाँ वो भाग तो ले सकता है पर मतदान नहीं कर सकता है, ये भी बिल्कुल सही है।
आगे कह रहा है सॉलिसिटर जनरल होता है, तो सॉलिसिटर जनरल जो होता है वो एक कानूनी या न्यायिक सलाहकार होता है। कह रहा है भारत में राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है, तो राज्य के महाधिवक्ता की जो नियुक्ति है वो उस राज्य के राज्यपाल के द्वारा की जाती है। कह रहा है कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को परामर्श कौन देता है, तो यही महाधिवक्ता जो होता है, जिसको कि हम लोग एडवोकेट जनरल के नाम से जानते हैं, वो जो होता है वो कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को परामर्श देता है। आगे कह रहा है भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की नियुक्ति की जाती है, तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की जो नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। आगे कह रहा है भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की नियुक्ति होती है, तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की नियुक्ति जो है वो अनुच्छेद 148 के अंतर्गत होती है। आगे है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक के संघ के लेखा संबंधी प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम प्रस्तुत किया जाता है, तो महालेखक नियंत्रक और महालेखक परीक्षक होते हैं, उसके संघ के लेखा संबंधी प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम भारत के राष्ट्रपति के सामने प्रस्तुत किया जाता है। आगे कह रहा है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक के पद का सृजन किया गया था, तो नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक का पद जो है वो संविधान के द्वारा ही सृजन किया गया था। आगे है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक के पद पर नियुक्ति का कार्यकाल होता है, तो नियुक्ति का जो कार्यकाल होता है वो होता है छः वर्ष। आगे कह रहा है भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक के संबंध में सही है, उनकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, बिल्कुल सही है। उनका वेतन जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के समान होता है, बिल्कुल सही है। सेवानिवृत्ति के पश्चात वह अन्य सरकारी सेवा के अयोग्य हो जाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। उन्हें राष्ट्रपति पदयुक्त नहीं कर सकता है, बल्कि उसे उसी रीति और उन्हीं आधारों पर हटाया जा सकता है जैसे कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जाता है, तो ये भी जो है वो बिल्कुल सही है। आगे कह रहा है कि भारत के नियंत्रक व महालेखक परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया क्या है, तो अभी हम लोगों ने देखा था कौन सी प्रक्रिया है, जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की हटाने की प्रक्रिया है। आगे कह रहा है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक द्वारा पालन किया जाता है, तो भारत की संचित निधि से होने वाले सभी व्ययों का लेखा परीक्षण और उनके संबंध में प्रतिवेदन प्रस्तुत करना। आगे कह रहा है कि आकस्मिकता निधि और लोक लेखाओं से होने वाले सभी व्ययों की लेख लेखा परीक्षा करना और उनके संबंध में प्रतिवेदन प्रस्तुत करना। फिर कह रहा है सभी व्यापार, निर्माण, लाभ और हानि लेखाओं की लेखा परीक्षा करना और उनके संबंध में प्रतिवेदन प्रस्तुत करना। आगे है कि लोक निधि के फलोत्पादक और आयासित प्रयोगों को सुरक्षित करने के साथ साथ भारत में नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक जो है उनके कार्यकाल का महत्व है। तो उनके कार्यकाल का महत्व है कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित परियोजनाओं या कार्यक्रमों पर जारी किए गए प्रतिवेदनों पर लोक लेखा समिति जो है वो विचार विमर्श कर सकती है। आगे कह रहा है कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के प्रतिवेदनों से मिली जानकारी के आधार पर जांचकर्ता एजेंसियां उन लोगों के विरुद्ध आरोप दाखिल कर सकती है जिन्होंने लोक निधि प्रबंधन में कानून का उल्लंघन किया है।
आगे कह रहा है कि नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेवारी है। तो नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी जो है वो संसद को है। नेक्स्ट कह रहा है संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित रहता है। तो संसद की लोक लेखा समिति की बैठकों में उपस्थित कौन रहता है? भारत का नियंत्रक, महालेखक परीक्षक। नेक्स्ट कह रहा है कि संविधान का वह अनुच्छेद जो भारत के नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक के कर्तव्य को निर्धारित करता है, तो नियुक्ति 148 में और कर्तव्यों को निर्धारित करता है 149। फिर कह रहा है नियंत्रक एवं लेखक परीक्षक की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति द्वारा होती है, उसे अपने पद से हटाया जाता है, तो उसे अपने पद से संसद के दोनों सदनों के संबोधन पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। आगे कह रहा है कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखागार एक मित्र और एक गाइड यानी कि मार्गदर्शक होता है, तो वो जो होता है वो लोक लेखा समिति का एक मित्र और एक गाइड की तरह काम करता है। आगे कह रहा है कि 1971 का संशोधन महालेखा नियंत्रक के कर्तव्य, शक्तियों और सेवा स्थिति अधिनियम लेखा लेखांकन यानी कि अकाउंटिंग और लेखा परीक्षण ऑडिटिंग को पृथक करता है और सीएजी को लेखों की तैयारी के उत्तरदायित्व से मुक्ति देता है। यह संशोधन किया गया था, तो यह संशोधन जो है वो 1976 में किया गया था, जिसमें कि अकाउंटिंग और ऑडिटिंग को अलग अलग किया गया था और सीएजी को लेखों की तैयारी के उत्तरदायित्व, जो लेखों के तैयारी है उसी के उत्तरदायित्व के से मुक्ति मिल जाता है। यह संशोधन जो है वो किया गया था कब? 1976 में। कह रहा है लोक निधि का अभिभावक कहा जाता है, तो लोक निधि का अभिभावक जो है वो नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक को कहा जाता है। आगे है कि लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों का अध्ययन है, इसके अंतर्गत क्या आते हैं? तो लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों के अंदर सार्वजनिक खर्च का परीक्षण, सार्वजनिक राजस्व और वित्तीय प्रशासन। क्लियर है? चलिए आगे कह रहा है भारत के सीएजी यानी कि नियंत्रक व महालेखक परीक्षक जो है वो कार्य करते हैं, तो यह जो है वो लोक वित्त संरक्षक के रूप में कार्य करते हैं। फिर कह रहा है गिरीश चंद्र मुर्मू बने हैं, तो गिरीश चंद्र मुर्मू जो है वो अभी भारत के 14वें नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक जो है वो बने हैं। आगे है वरीयता क्रम जो है वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। कह रहा है कि अग्रता क्रम में इनका सही अनुक्रम है, तो अगर देखा जाए तो भारत के मुख्य न्यायाधीश, फिर संघीय मंत्रिमंडल सदस्य, फिर मुख्य निर्वाचन आयुक्त और उसके बाद फिर मंत्रिमंडल सचिव। आगे कह रहा है महान्यायवादी, भूतपूर्व राष्ट्रपति, चीफ ऑफ स्टाफ्स और लोकसभा अध्यक्ष में से भारत सरकार की प्रथमता सारणी में भारत के मुख्य न्यायाधीश के ऊपर कौन आता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश के ऊपर आएंगे भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत सरकार में सर्वोच्च शासकीय अधिकारी है, तो भारत सरकार में ऑप्शंस के अकॉर्डिंग भारत सरकार में जो सर्वोच्च अच्छा सर्वोच्च शासकीय अधिकारी है वो भारत के मंत्रिमंडल सचिव हैं। फिर कह रहा है भारतीय नयाचार प्रोटोकॉल के अनुसार पूर्वता क्रम में उप प्रधानमंत्री, भूतपूर्व राष्ट्रपति, अपने राज्य में राज्यपाल तथा लोकसभा अध्यक्ष में सबसे पहले कौन है? तो सबसे पहले होगा अपने राज्य में राज्यपाल।
आगे कह रहा है संसद में लोकसभा से संबंधित कुछ क्वेश्चन है। कह रहा है कि लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? तो लोकसभा में चुनाव में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा जो है वो है पच्चीस वर्ष। आगे कह रहा है कि चौरासीवें संशोधन अधिनियम के द्वारा लोकसभा की कुल सदस्यों सीटों की संख्या जो है वो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर कर दी गई है। ये तब तक बदली नहीं जाएगी जब तक एक वर्ष विशेष के बाद पहली जनगणना नहीं होगी। यह वर्ष विशेष कौन है? तो ये जो है वो दो हज़ार छब्बीस तक नहीं बदली जाएगी। फिर कह रहा है भारत के संविधान में निर्धारित किए गए लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? तो लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है वो पाँच सौ पचास हो सकती है। आगे कह रहा है कि लोकसभा में केंद्रशासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व कितना हो सकता है? तो सर्व केंद्रशासित क्षेत्रों का सर्वाधिक जो प्रतिनिधित्व है वो बीस हो सकता है। कह रहा है लोकसभा के सदस्यों की संख्या जो है वो पाँच सौ पच्चीस से बढ़ाकर पाँच सौ पैंतालीस कर दी गई, तो यह जो है वो इकतीसवें संविधान संशोधन में, लेकिन वर्तमान में लोकसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या है वो पाँच सौ पचास निर्धारित है। आगे कह रहा है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद बेरासी के अनुसार लोकसभा की सीटें का राज्यों के मध्य आवंटन जो है वो इकहत्तर के जनगणना के आधार पर है, लोक अनुच्छेद बेरासी के अनुसार। फिर कह रहा है लोकसभा में राज्यों को सीटें आवंटित होती है, तो लोकसभा में राज्यों को जो सीटें हैं वो उसके जनसंख्या के आधार पर आवंटित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इन राज्यों की लोकसभा में अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण नहीं है। तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए अरुणाचल प्रदेश, गोवा, नागालैंड और सिक्किम ये राज्यों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण जो है वो नहीं है। फिर कह रहा है इन राज्यों में अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में स्थान आरक्षित नहीं है। यहाँ सिर्फ और सिर्फ अनुसूचित जनजातियों के लिए बारे में आपसे पूछ रहा है, तो अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, बिहार में नहीं है, गोवा में नहीं है, हरियाणा में नहीं है, हिमाचल प्रदेश में नहीं है, केरल, नागालैंड, पंजाब, सिक्किम, तमिलनाडु, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश, ये सब जो राज्य हैं यहाँ अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में जो है वो स्थान जो है वो आरक्षित नहीं है। आगे कह रहा है कि यदि किसी राज्य के लोकसभा के स्थानों की आवंटित संख्या बयालीस हो तो उस राज्य के लिए अनुसूचित जातियों हेतु आरक्षित स्थानों की संख्या होगी तो वो होगी दस, जैसे कि पश्चिम बंगाल में है। फिर कह रहा है लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? तो लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या जो है वो है चौरासी। फिर कह रहा है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान दिया गया है? तो अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान जो है वो अनुच्छेद तीन सौ तीस में दिया गया है।
आगे कह रहा है कि लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए राज्य में सर्वाधिक आरक्षित सीटें हैं। तो लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए राज्यों में सर्वाधिक आरक्षित सीटें जो है वो मध्य प्रदेश में है और कितना सीट है, छः सीट है। कह रहा है राज्यों से निर्वाचित होने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है। तो सातवां और इकतीसवां संवैधानिक संशोधन जो है वो राज्यों से निर्वाचित होने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है। फिर कह रहा है कि लोकसभा को कार्यकाल पूरा करने के पहले भंग किया जा सकता है। तो यह जो है वो प्रधानमंत्री यानी कि मंत्री परिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा जो है वो भंग किया जा सकता है। फिर कह रहा है लोकसभा के कम से कम सत्र बुलाए जाते हैं, तो कम से कम वर्ष में दो बार जो है वो लोकसभा के सत्र जो है वो बुलाए जाते हैं, क्योंकि छः महीने से ज़्यादा का गैप जो है वो नहीं होना चाहिए। आगे कह रहा है कि सही कथन है, भारत का राष्ट्रपति ऐसे स्थान पर जिसे वह ठीक समझे संसद का सत्र आहूत या आह्वान कर सकता है, बिल्कुल सही है। संविधान एक वर्ष में संसद के न्यूनतम दो सत्रों का प्रावधान करता है, ये बिल्कुल सही है। एक वर्ष में दिनों की कोई न्यूनतम संख्या निर्धारित नहीं है जब संसद का चलना आवश्यक हो, तो ये भी बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है कि लोकसभा और राज्यसभा में गणपूर्ति संख्या है, तो कुल संख्या का जो एक बटा दस है वही जो है वो कोरम व्यवस्था यानी कि गणपूर्ति संख्या है। फिर कह रहा है लोकसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या निर्धारित की गई है वो है, तो लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या 550 है और वर्तमान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या जो है वो 543 है। कह रहा संघीय क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व प्राप्त है, तो संघीय क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व जो है वो संसद के दोनों सदनों में प्राप्त है। आगे कह रहा है कि लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है, तो लोकसभा की बैठक जो है वो विघटन के द्वारा भी, सत्रावसान के द्वारा भी और स्थगन के द्वारा भी लोकसभा की बैठक जो है वो समाप्त की जा सकती है। फिर कह रहा है लोकसभा के सत्र का अवसान करने के लिए प्राधिकृत है, तो ये जो है वो राष्ट्रपति प्राधिकृत हैं। फिर कह रहा है कि लोकसभा का अधिवेशन गठित करने हेतु गणपूर्ति यानी कि कोरम है, तो कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग जो है वो कोरम व्यवस्था है। फिर कह रहा है लोकसभा का कार्यकाल, तो लोकसभा का कार्यकाल जो है वो एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया भी जा सकता है। कह रहा है कि लोकसभा और राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है, तो सर्वाधिक अभी हम लोग देखा था कि लोकसभा लोकसभा में जो प्रतिनिधित्व है वो जनसंख्या के आधार पर है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश, तो इसका आंसर भी होगा उत्तर प्रदेश। फिर कह रहा है लोकसभा में प्रतिनिधित्व के संदर्भ में राज्यों का क्रम जो है वो क्रमशः, तो उत्तर प्रदेश में 80 सीटें हैं, महाराष्ट्र में 48 सीटें हैं और पश्चिम बंगाल में 42 सीटें हैं। फिर कह रहा है लोकसभा के स्थान जो राजस्थान के लिए निर्धारित हैं, तो राजस्थान के लिए लोकसभा में अब 25 सीटें जो है वो निर्धारित की गई हैं।
आगे कह रहा है कि सही सुमेलित है, एक साइड राज्य है, दूसरे साइड लोकसभा में प्रतिनिधित्व है। तो आंध्र प्रदेश में 25, तमिलनाडु में 39, आसाम में 14, छत्तीसगढ़ में 11 और पंजाब में 13। कह रहा है कि ज्ञातव्य है कि जब तेलंगाना आंध्र प्रदेश का भाग था तब वहाँ कुल सीटों की संख्या जो थी वो 42 थी, ठीक है। लेकिन तेलंगाना के पृथक हो जाने के बाद इनके बीचों में सीटों का भी विभाजन हो जाता है और वर्तमान में आंध्र प्रदेश में 25 और तेलंगाना में 17 लोकसभा सीटें हैं। आगे कह रहा है कि लोकसभा के दो सदस्य जो है वो निर्वाचित किए जाते हैं, तो वो जो है वो अरुणाचल प्रदेश में भी गोवा, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा और दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव से लोकसभा के दो सदस्य जो हैं वो निर्वाचित किए जाते हैं। फिर कह रहा है राज्यों या संशासित क्षेत्र के समूह की लोकसभा में केवल एक सीट है, तो कहाँ कहाँ? चंडीगढ़, सिक्किम, मिजोरम, नागालैंड, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लद्दाख, लक्षद्वीप और पुडुचेरी। तो ये सब में संशासित क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ की लोकसभा में केवल एक सीट है। आगे कह रहा है कि डिलिमिटेशन के बाद यूपी में निर्वाचकों की संख्या 2019 के आंकड़ों के अनुसार सबसे बड़ा लोकसभा संसदीय क्षेत्र कौन है? तो 2019 के आंकड़ों के अनुसार यूपी में सबसे बड़ा जो संसदीय क्षेत्र है वो है गाजियाबाद। कह रहा वर्तमान में लोकसभा में निर्वाचन क्षेत्र के लिए चुनाव व्यय की अधिकतम सीमा कितनी है? तो 77 लाख रुपए हैं। कह रहा लोकसभा का पहला आम चुनाव हुआ था, तो लोकसभा का पहला आम चुनाव जो है वो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। फिर कह रहा है लोकसभा जिसका कार्यकाल छः वर्षों का था, तो पांचवी लोकसभा जो था वो छः वर्षों का था। आगे कह रहा है कि नौवीं लोकसभा भंग की गई, तो यह जो है वो तेरह मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे में। फिर कह रहा है भारत में बारहवीं लोकसभा के लिए निर्वाचन हुआ, तो बारहवीं लोकसभा के लिए निर्वाचन हुआ था फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे में। कह रहा है लोकसभा का नेता है, तो प्रधानमंत्री जो होता है वो लोकसभा का नेता होता है। कह रहा है लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार से निर्वाचन क्षेत्र कौन है, तो वो बना है लद्दाख। आगे कह रहा है भारत में लोकसभा का स्पीकर यानी अध्यक्ष जो होता है, तो भारत में लोकसभा का स्पीकर जो है वो चयनित किया जाता है। फिर कह रहा है लोकसभा के स्पीकर का चयन होता है, तो लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा लोकसभा के स्पीकर का जो है वो चयन किया जाता है। फिर कह रहा है अपने पद की शपथ नहीं लेता है, तो लोकसभा अध्यक्ष जो है वो अपने पद की शपथ नहीं लेता है। फिर कह रहा है लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र देता है, तो अध्यक्ष उपाध्यक्ष को, उपाध्यक्ष अध्यक्ष को। फिर कह रहा है लोकसभा के अध्यक्ष को हटाया जा सकता है, तो लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा इसको जो है वो हटाया जा सकता है। फिर कह रहा है प्रोटेम स्पीकर का कर्तव्य क्या होता है, तो प्रोटेम स्पीकर का काम होता है सदस्यों को शपथ दिलाना, यही प्रोटेम स्पीकर का काम होता है। फिर कह रहा है कि लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर अपने कास्टिंग वोट का प्रयोग केवल तब कर सकते हैं जब दोनों, जब वैसी स्थिति आ जाए कि वोट जो है वो टाई हो जाए, मतलब बराबर बराबर हो जाए, तब जो लोकसभा स्पीकर हो जाता है वो अपना कास्टिंग वोट जो है वो दे सकता है।
कह रहा है कि संविधान का एक अनुच्छेद उपबंधित करता है कि मत बराबर होने की दशा में लोकसभा के अध्यक्ष का मत जो है वो निर्णायक होगा और वो उसका प्रयोग करेगा। यह कौन से अनुच्छेद में कहा गया है? तो यह क्या कहा गया है? अनुच्छेद सौ में। फिर कह रहा है लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, तो जीबी मावलंकर जो थे वो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। फिर कह रहा है प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास का प्रस्ताव लाया गया था, तो अविश्वास का प्रस्ताव भी जो है वो सर्वप्रथम जीबी मावलंकर के विरुद्ध ही लाया गया था। फिर कह रहा है लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? प्रथम अध्यक्ष तो हो गए जीबी मावलंकर और इन्हीं के विरुद्ध जो है वो अविश्वास का प्रस्ताव भी लाया गया था। और प्रथम महिला अध्यक्ष की अगर बात करते हैं तो उनका नाम है मीरा कुमार। आगे कह रहा है कि लोकसभा के पिछले उपाध्यक्ष थे, तो देखिए थोम्बी दुराई जो थे वो 2019 तक जब यह क्वेश्चन पूछा गया था, और वर्तमान में जून 2021 तक के बात करते हैं तो लोकसभा के उपाध्यक्ष का पद जो है वो रिक्त था। फिर कह रहा है कि यदि उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हों तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि, तो यदि उपाध्यक्ष जो अगर लोकसभा की अध्यक्षता कर रहा है तो उन्हें यह अधिकार है कि मत बराबरी की अवस्था में वो मतदान जो है वो कर सकते हैं। फिर कह रहा प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे, तो जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष का नाम था पी ए संगमा। कह रहा है कि लोकसभा सचिवालय प्रत्यक्ष रूप से इसकी देखभाल में कार्य करता है, तो लोकसभा सचिवालय जो है वो प्रत्यक्ष रूप से लोकसभा अध्यक्ष के देखरेख में कार्य करता है। आगे कह रहा है कि लोकसभा चुनाव के मामले में सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों तथा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों द्वारा जमा की जाने वाली जमानत राशि क्रमशः कितनी है? तो देखिए वर्ष 2010 में निर्वाचन आयोग के द्वारा अगंभीर प्रत्याशियों की संख्या कम करने हेतु जमानत राशियां जो है वो बढ़ाई गई थी, जो कि लोकसभा चुनाव में सामान्य वर्ग के लिए है पच्चीस हज़ार, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए है साढ़े बारह हज़ार, राज्य विधानसभा में सामान्य वर्ग के लिए है दस हज़ार और अनुसूचित जाति और जनजाति वर्ग के लिए है पाँच हज़ार रुपये। फिर कह रहा है लोकसभा चुनाव का कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त न हो सके तो कुल जितने वोट कास्ट हुए हैं पड़े हैं उसका अगर एक बटा छः भाग नहीं आपको प्राप्त होता है तो आप उसका जमानत जो है वो आपका जब्त हो जाता है। फिर कह रहा है लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस होती है, तो लोकसभा में किसी विषय पर आम बहस जो है वो द्वितीय वाचन में होती है। फिर कह रहा है निम्न शक्तियां लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में अन्य रूप से प्राप्त है, तो लोकसभा को राज्यसभा की तुलना में धन वित्त विधेयक केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। धन विधेयक के निरस्तीकरण अथवा संशोधन के संबंध में भी सिर्फ लोकसभा को शक्ति प्राप्त है और मंत्रिपरिषद के उत्तरदायित्व के संबंध में भी लोकसभा को ही शक्ति जो है वो प्राप्त है। फिर कह रहा है लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष को सर्वप्रथम मान्यता दी गई थी, तो नेता प्रतिपक्ष को सर्वप्रथम 1969 में मान्यता जो है वो दिया गया था।
आगे कह रहा है कि राज्यसभा राज्यसभा में होते हैं तो अधिकतम 250 सदस्य होते हैं, जिनमें से 12 सदस्य जो हैं वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जा सकते हैं। फिर कह रहा है राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व जो है वो दिया जाता है, तो राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व जो है वो जो उनकी जनसंख्या के अनुपात में स्थान के आधार पर दिया जाता है। कह रहा है राज्यसभा के सदस्य जो हैं वो चुने, सभा के सदस्य जो हैं वो राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने जाते हैं। आगे कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल होता है, तो राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल जो होता है वो छः वर्षों का होता है। आगे कह रहा है राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं क्योंकि क्योंकि इसे विघटित जो है वो नहीं किया जा सकता है। आगे कह रहा है हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल, तो राज्यसभा का जो कार्यकाल है वो समाप्त होने का विषय जो है वो नहीं है। आगे कह रहा है राज्यसभा के संदर्भ में कथन जो है वो सही है, इसके एक तिहाई सदस्य जो है वो प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त कर लेते हैं, ये बिल्कुल सही है। आगे कह रहा है कि राज्यसभा का विघटन नहीं होता, ये भी बिल्कुल सही है, राज्यसभा का विघटन नहीं होता है और उसके यथासंभव यानी कि एक तिहाई सदस्य जो है वो हर दूसरे बार रिटायर यानी कि सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। छः वर्षों का टेन्योर होता है जिसमें कि एक तिहाई सदस्य जो है वो हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त हो जाते हैं। आगे कह रहा है कि राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है, तो राष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा में बारह सदस्य को मनोनीत कर सकता है। नेक्स्ट कह रहा है कि राज्यसभा का सदस्य बनने हेतु अर्हताओं के संदर्भ में सही कथन है। उम्र जो है वो कम से कम तीस वर्ष होनी चाहिए, ये बिल्कुल सही है। राज्यसभा के लिए तीस वर्ष और लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष। कह रहा है उसे किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में मतदाता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए, ये भी बिल्कुल सही है। और कह रहा है राज्य के अंतर्गत लाभ का पद जो है वो धारित नहीं होना चाहिए। तो ये जो है वो राज्यसभा के सदस्य बनने हेतु कुछ अर्हताएं हैं। आगे कह रहा है कि राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है, तो नई अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन जो है वो राज्यसभा की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत जो है वो आता है। आगे कह रहा है कि राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की संसद की शक्ति जो है उसके बारे में सही है, तो राज्यसभा को घोषित करना होगा कि ऐसा करना राष्ट्रीय हित में है, ठीक है। फिर राज्यसभा को उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों में से कम से कम दो तिहाई सदस्यों द्वारा समर्थित संकल्प जो है वो पारित करना होगा और फिर ऐसी विधि संपूर्ण भारत या उसके किसी भाग के लिए बनाई जा सकती है। आगे कह रहा है कि राष्ट्रहित में भारत की संसद राज्य सूची के किसी भी विषय पर विधिक शक्ति प्राप्त कर लेती है यदि इसके लिए एक संकल्प जो है वो राज्यसभा के द्वारा अपने उपस्थित एवं मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से पारित जो है वो अगर हो जाता है तो।
आगे कह रहा है कि सही कथन है, राज्यसभा में धन विधेयक को या तो स्वीकार अस्वीकार करने या संशोधित करने की कोई शक्ति जो है वो निहित नहीं है, सही है। राज्यसभा अनुदानों की मांगों पर मतदान नहीं करा सकती है, कर सकती है, सही है। राज्यसभा में वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि बजट पर चर्चा हो सकती है, ये भी बिल्कुल सही है। आगे कथन और कारण दिया गया है, कह रहा है कि किसी धन विधेयक को लोकसभा द्वारा पारित किए जाने और राज्यसभा को परोसित किए जाने के बाद राज्यसभा की सिफारिशें लोकसभा द्वारा सिफारिशें की प्राप्ति के चौदह दिनों के अंदर अनिवार्यता स्वीकार की जानी चाहिए और तत्पश्चात उन्हें विधेयक में अंगीकृत किया जाना चाहिए, गलत है। फिर कह रहा है धन विधेयक राज्यसभा में पेश नहीं किया जा सकता है, ये बिल्कुल सही है, धन विधेयक जो है वो लोकसभा में ही पेश किया जाता है। आगे कह रहा है कि वो विशेषाधिकार जो भारत के संविधान द्वारा राज्यसभा को प्रदत्त किए जाते हैं, तो कौन सा विशेषाधिकार है? संसद को राज्य सूची में नियम बनाने और एक अथवा एकाधिक अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन करने हेतु सशक्त बनाने के लिए एक प्रस्ताव जो है वो पारित करना। आगे कह रहा है कि संसद को राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की शक्ति जो है वो प्रदान करता है, तो संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में अगर नियम बनाना है तो उसकी शक्ति जो है वो अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत है। कह रहा प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा के लिए नामांकित हुई थी तो उनका नाम था नरगिस दत्त। कह रहा राज्यसभा का अनन्य अधिकारी एकांतिक शक्ति है, तो एक नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन हेतु संस्तुति करना जो है वो राज्यसभा का एकांतिक शक्ति है, मतलब सिर्फ राज्यसभा ही कर सकता है। फिर कह रहा है राज्यसभा को लोकसभा के समान शक्तियां प्राप्त हैं, तो यह जो है वो संविधान में संशोधन के विषय में राज्यसभा को लोकसभा के समान ही शक्तियां जो है वो प्राप्त हैं। आगे कह रहा है कि भारत के संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है, तो चौथी अनुसूची में क्या है? राज्यसभा में सीटों का बंटवारा मतलब स्थानों का आवंटन जो है वो चौथी अनुसूची में है। फिर आगे कह रहा है कि सही सुमेलित है, आंध्र प्रदेश में राज्यसभा की सीटें कितनी हैं? ग्यारह, महाराष्ट्र में राज्यसभा की सीटें उन्नीस, कर्नाटक में राज्यसभा की सीटें बारह, पश्चिम बंगाल में राज्यसभा की सीटें जो है वो सोलह। फिर आगे कह रहा है कि तेलंगाना के गठन के बाद आंध्र प्रदेश में राज्यसभा की सीटें जो है वो ग्यारह हुई और तेलंगाना में कितनी है? सात है। आगे कह रहा है कि तमिलनाडु में राज्यसभा की सीटें कितनी? अठारह, गुजरात में ग्यारह, राजस्थान में दस, मध्य प्रदेश में फिर से ग्यारह, बिहार में सोलह, केरल में नाइन, उड़ीसा में दस और उत्तर प्रदेश में कितना है राज्यसभा में सीटें? उत्तर प्रदेश में है इकतीस। आगे कह रहा है कि छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और जम्मू कश्मीर में कहाँ के राज्यसभा के लिए निर्वाचित सदस्यों की संख्या जो है वह सबसे कम है? तो छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और जम्मू कश्मीर में सबसे कम है हिमाचल प्रदेश में, और कितना है? तीन है।
कह रहा है राज्यसभा का अध्यक्ष, तो राज्यसभा का जो अध्यक्ष है वो उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष होता है। आगे कह रहा है कि किस सभा या सदन का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है, तो राज्यसभा का ही अध्यक्ष जो है वो उसका सदस्य नहीं होता है। कह रहा है राज्यसभा के वर्तमान सभापति कौन है, तो वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है, वेंकैया नायडू। कह रहा है राज्यसभा की निश्चित अधिकतम अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है, तो अधिकतम सदस्य संख्या है 250। आगे कह रहा है कि राज्यसभा किसी धन विधेयक में सारभूत संशोधन करती है तो तत्पश्चात होगा, तत्पश्चात लोकसभा राज्यसभा की अनुशंसाओं को स्वीकार करे या अस्वीकार करे, इस विधेयक पर आगे कार्यवाही जो है वो कर सकती है। आगे कह रहा है राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है, तो कौन, मंत्री जो राज्यसभा का सदस्य हो। फिर कह रहा है कि राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन हुआ था, तो राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन जो है वो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। Thanks for watching.